आम लोगों की एक समस्या देखी जाती है कि पुलिस थाने में FIR लिखवाना कभी कभी बड़ी टेढ़ी खीर या सामान्य शब्दों में कहें तो बहुत मुश्किल साबित होता है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि पुलिस द्वारा FIR दर्ज न करने पर हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो ये जान लें कि हर अपराध की FIR नहीं लिखी जाती। इस संबंध में हमारे पहले बनाए गए इस वीडियो से आपको समझ में आएगा कि किन अपराधों की FIR दर्ज हो सकती है। अगर आप जिस अपराध पर FIR लिखवाना चाहते हैं वो FIR लिखे जाने योग्य है, फिर भी अगर FIR नहीं लिखी जा रही तो इससे पहले के आगे के कदम उठाएं हमें निम्न सुनिश्चित करना चाहिए। हमें देख लेना चाहिए कि हमारे पास नंबर एक घटना से संबंधित सभी जानकारियां और संबंधित सबूत हैं, दो FIR के लिए आवेदन की प्रतिलिपि है, तीन हमने घटना स्थल वाले थाने में ही एप्लीकेशन दी थी फिर भी FIR नहीं लिखी गई। अब यदि पुलिस द्वारा आपकी शिकायत की प्राथमिकी या FIR दर्ज नहीं की जाती है या FIR दर्ज करने से मना किया जाता है तो आप अपनी शिकायत ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं। ध्यान रखें कि ऑनलाइन FIR हर अपराध की नहीं हो सकती, साथ ही देश में बहुत सारे क्षेत्रों में ऑनलाइन FIR की सुविधा उपलब्ध नहीं है। आप अपनी FIR दर्ज करवाने के लिए आवेदन या शिकायत पत्र registered डाक द्वारा क्षेत्रीय पुलिस उपायुक्त को भेज सकते हैं। यहाँ ये ध्यान रखें कि registered डाक पोस्ट ऑफिस से भेजी जाने वाली वो डाक है जिसका थोड़ा अधिक शुल्क लगता है, पर पोस्ट ऑफिस इसका रिकॉर्ड रखता है। इस बारे में आपके लिए ये जानना भी महत्वपूर्ण होगा कि registered एडी से आपके पत्र को प्राप्त करने वाले के द्वारा पावती या रिसिप्ट भी आपको मिल सकती है, इसलिए अपना पत्र registered एडी से भेजें। इसके अलावा आप इसकी शिकायत सीनियर ऑफिसर्स जैसे अपर पुलिस अधीक्षक या पुलिस अधीक्षक से समक्ष में मिलकर भी कर सकते हैं। ध्यान रहे, सभी संबंधित दस्तावेजों और FIR नहीं लिखे जाने की लिखित शिकायत या आवेदन की एक प्रति आपके पास हो। आपको पहले संबंधित अधिकारी के ऑफिस जाकर उनके जनता से मिलने के दिन और समय को पता करना चाहिए और उसी के अनुसार उनसे मिलने जाना चाहिए। इतना सब करने के बावजूद भी यदि कोई सुनवाई न हो तो आप अपने क्षेत्र के मजिस्ट्रेट के सामने पुलिस को दिशा निर्देश देने के लिए कंप्लेंट पिटिशन दायर कर सकते हैं। तो ये थी हमारी पेशकश की FIR दर्ज न करने पर क्या करना चाहिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अपने कमेंट से बताएं कि वीडियो कैसा लगा और किन विषयों पर आप वीडियो देखना चाहते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।